हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Lakshay and welcome to my video. तो दोस्तों आज हम आ, समझने वाले हैं aldehydes क्या होते हैं, इनका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो दोस्तों ज़रा आप ध्यान से सुनिएगा और देखिएगा। एल्डिहाइड का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। एल्डिहाइड एक फंक्शनल ग्रुप है, उसे ऐसे लिखा जाता है बॉन्ड बना के सी एच ओ। इसके अंदर carbon, hydrogen and oxygen elements जो हैं वो प्रेजेंट हैं। अगर इसका स्ट्रक्चर देखें हम तो ये कुछ ऐसा होता है, C double bond O and H. तो this is an aldehydic group, ठीक है, इसे हम एक एल्डिहाइड ग्रुप कहेंगे। तो अब हम देखते हैं कि भाई कैसे ये किसी अल्काइल ग्रुप के साथ अटैच होकर एल्डिहाइड का फॉर्मेशन करता है। फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास एक अल्काइल ग्रुप है, okay, this is an alkyl group. मेरे पास एक अल्काइल ग्रुप है। अल्काइल ग्रुप का मतलब होता है कोई भी हमारे पास हाइड्रोकार्बन है उसके अंदर से हम एक एच जो रिमूव कर देते हैं तो हमारे पास जो है वो अल्काइल ग्रुप जो है बन जाता है। तो हमारे पास एक अल्काइल ग्रुप है, उसके साथ अगर हम एक एल्डिहाइड अटैच कर देते हैं, एल्डिहाइडिक ग्रुप अटैच कर देते हैं, तो वो एक एल्डिहाइड बन जाता है। This is the aldehyde. So जो ये एल्डिहाइड होता है, फॉर एग्जांपल मैं आपको दूँ, आपको एक एग्जांपल दूँ, C H three C H O, ये एक एल्डिहाइड है बिकॉज यहाँ पर आपने देखा इसके पीछे सी एच ओ ग्रुप है, और जो ये एल्डिहाइड है इसका नाम होगा इथेनल। इसका इथेनल नाम क्यों होगा? क्योंकि इसके अंदर टू कार्बन्स हैं। टू कार्बन्स के लिए हम प्रीफिक्स यूज़ करते हैं इथ, एंड एन लगाया मैंने क्योंकि ये एक एल्केन था और अल जो वर्ड यूज़ होता है दैट इज़ फॉर aldehydes, तो इसका नाम हो गया इथेनल। अगर ऐसे ही मैं किसी और का नाम देखूं, यानी कि for example C H three C H two C H O, तो इसका नाम होगा प्रोप प्रोपेनल, क्योंकि इसके अंदर थ्री कार्बन्स और थ्री कार्बन्स के लिए जो प्रीफिक्स यूज़ होता है that is prop. So hope guys आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।